मेरे साथ इस वक्त भारत रतन करपूरी ठाकुर के बेटे और जेडियू से राजसाबा सांसद रामना ठाकुर मौजूद हैं खास बाचेत के लिए और आपको बता दे कि जिन करपूरी ठाकुर को भारत रतन देने की घोशना के बाद बहार में सियासत की तस्वीर बदल गई पासा पलट हो गया उसके बाद मेरी बाचित रामना जी से पहली बार हो रही है और रामना जी एक सवाल सबसे पहला मेरा यह होगा कि इस बार जो मिंडेट मिला है एंडिये को उसको कैसे देखते हैं आप सहयोगियों का साथ होना बीजेपी के लिए इस पर प्रतिक्रिया आपकी कैसी रही है धन्यवाद नेदी जी लोक तंत्र में जब सहयोगी दल होते हैं तो उनके विचार उनके नियम उनके सिध्यान अलगल होते हैं लेकिन एक समान विचार धारा पर चलने के लिए जो अभी चुनाव संपन हुए हैं जिसमें जन्ता दलियो और टीविपी के लोग आये हैं उसमें नरेंद मोदी जी को सहयोग करने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी को सहयोग करने के लिए एलान किया है और कल उसकी बैठक है नए संसर सदोस्तों का इंडियों की बैठक है तो जो वीचारो प्रांत जो मेरे नेता, मेरे राष्ट्रिय अध्यक्ष जो नर्ने किया है, उस नर्ने के साथ हम लोग हैं और हम चाहेंगे जनता ने जिसको मेंडेट दिया है, उस मेंडेट पर काइम रहे और आगे जो संकल पत्र पर, चुनाव घोसना पत्र पर जो दर्साए गये हैं, उस पर चलने का काम करेंगे, सहयोगियों के विचारो प्रांत जो सही कदम होंगे, उस में उठाने में कोई विलम न करने का काम करें या मेरी अपनी राया चुकि आप जेडियू से सांसत भी हैं, इसलिए इस सवाल है कि जेडियू लगतार बिहार को विशेश राजे का दर्जा देने की मांग करती रही है और अब जब आपके पास मिंडेट है, आप इतने सांसत लेकर आए हैं बहार से, तो क्या आप चाहेंगे कि इस बार तो कम से कम मिल जाए कि इसकी भरसक कोशिश रहे यह तो पहले से मांगी जा रही है, लेकिन अब नए संदर्व में हमारे राश्टी एध्यक्ष नितीश कुमार जी प्रधान मंत्री से बात करके अपनी बात रखेंगे और उस पर प्रधान मंत्री जी विचार करेंगे और नितीश कुमार जी की मांगों पर ध्यान देंगे जेडियू से नेता है केसी त्यागी, उन्होंने कहा कि UCC और अगनीवीर ये इससे नुकसान हुआ है और इसकी समीक्षा होनी चाहिए ऐसा उन्होंने इच्छा जाहिर की है, इस पर आपकी क्या प्रतिक है? विचार करने के लिए तयार होंगे, तो निस्तिरुप से इस पर विचार होगा उसमे संसोधosc़ण होगा, होनी चाहिए, निस्तिरुप से होनी चाहिए एक narrative set किया गया यह मेरा सवाल बाकी जो सानसद जीत करा है उनसे भी था और आप से भी है चुकि आप राजय सानसद है एक narrative set किया गया विपक्ष की तरफ से उत्तर प्रिदेश में और बाकी राज्यों में इसका फायदा भी हुआ कि सम्विधान खत्रे में है और इसका सीटे सेटी सीटे जीत कर लाई या बाकी राज्यों में भी फायदा हुआ है बहुत अच्छा प्रसंद किया है ये बात सही है कि उत्तर प्रदेश में ये गरीब लोगों के बीच में मद्धम वर्गी लोगों के बीच में ये परचारित और फरसारित हो गया कि ये समिधान को बदलेने और इसको लोग गहन रूप में उभी कारण हो सकता है लेकिन समिधान बदलना बड़ा मुश्किल है जो आरक्षन का है वो हिंदुस्तान की जनता इसको होने नहीं देती अगर ये किसी के मन में भर्म पैदा हो गया या परसारित किया गया ये दुस्परचार के कारण कुछ हमको घटनाएं घट गई मने उसका दुस्परणाम हमको मिला मने इंडिये गठ फंदन को लेकिन नितीश कुमार जी के रहते हैं यह काम कोई भी बड़ा से बड़ा आदिमी कोई नहीं यह नहीं होने देती और वही कारण है कि हम लोग बच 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 कल बैठक होगी जेडियो की और तमाम विश सवाल है मतलब सबसे पहले तो इसी में आप बताएं कि चर्चा के इन विशे उपर होगा अब तो नेता का चुनाव होगा समर्थन होगा और लोग राश्पती को जाएंगे के मेरे नेता हुए एंडिये के नेता होंगे और राश्पती अपना नियाना करेंगे कि हम कभ आम को और कहा कि हम साथ रहेंगे जेडियू के तरफ से ये बयान भी आया है जिसमें कहा गया कि हमें ये जो मिंडेट मिला है बारास अंसद ये इसलिए मिला क्योंकि हम बीजेपी के साथ रहे हैं लेकि नितिहास बताता है कि नितीश जी बदलते रहे हैं उन्होंने कई बार प तरफ उनके बिना काम नहीं चल सकता है मैं आपको यह विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि नितीश कुमार जी अब उस तरफ नहीं जाने वाले मैं सिर्फ आपकी बात पर भरोसा करूँ मैं सिर्फ आप से साधर पुरुन यह जोड़ार ढंग से करना चाहता हूँ कि जनता दुलवी यू के एक साधर सदस होने के नाते मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ कि अब राष्ट्रिय अध्यक सरी नितीश कुमार जी यह काम करने वाले नहीं लोग कहते हैं कहने के लिए तो किसी को रोक नहीं सकता है लेकिन मेरी समझ से अब यह काम नहीं होने वाले क्या कारण है कि आप ऐसा कह रहे हैं कारण हो गया कि लोगों के बीच में भर्म पैदा जो हो गया उन्होंने गोशना कर दिया कि अब जब तक हम रहेंगे जब तक जिन्दा हम इसी इंडिये के साथ रहें यह यह गोशना कर आपको वो तस्वीर याद है एक सवाल है वो तस्वीर याद है जिसमें प्यमूदी के साथ रोडशो कर रहे थे नितीश कुमार जिसमें उनके हाथ में कमल था और लोगों ने खुब उस तस्वीर के बारे में उनकी अलोशना की कि नितीश जी बिलकुल मुर्जाय हुए और जो डिफीट मोड में होते हैं कि मतलब अब राजनेतिक पारी उनकी लगभा ओवर है इस तरीके की बाते भी उठी मंत्री मंडल को लेकर तो कुछ कहेंगे आप जो जो निरने करेंगे हैं मुख मंत्री जी नितिश कुमार जी वो उसको पालन करेंगे स्री नरेंद्र मोदी जी क्या पता अचानक से कॉल आ जाए आजा तो उसके बाद उसके बाद हम विचार करेंगे चुक्रिया बाचित करने के लिए रामनाज जी अपने घर पर है और फिलाल पते खोले नहीं जा रहे हैं जेडियू के तरफ से चरचाए सबसे जादा है कि जिनको मंत्री मंडल में जगह मिलेगी उनमें से एक यानि रेस में आगे कोई विक्ती है तो उसमें रामनाज ठाक ऐसे कह लिजे कि अगर भिहार में कोई सबसे सशक्त पार्टी बनकर आगे उभरी है तो वो जेडियू जिस जेडियू को पहले आलोशना की जा रही थी कि नितीश कुमार की पार्टी खत्म होने वाली है क्या बीजेपी के चाये में रहकर ही राजनिती आगे की जाएगी त समाम तरह की सवालों पर विराम लगाते हैं वे 12 सांसत इस बार जेडियू के बनकर आए हैं और ऐसे में मंत्री मंदल में किसको जगे मिलती है ये देखना होगा अपने सोयगी मनुस्तर पार्टी के सार नीदिश्री एबीप नियूस दिल्ली